नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार तुर्किया vashikaran yantra डॉट कॉम की तरफ से। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था दिव्य दृष्टि के बारे में, तो मुझे काफ़ी मेल्स मिली, काफ़ी कॉल्स आए और उनमें से कई ऐसे साधक भी निकले जो कि ये वास्तव में सीखना चाहते थे और मैंने भरसक प्रयास किया कि उनको मैं ये ज्ञान दे सकूं। लेकिन अभी जो दिक्कत आ रही है वो ये है कि 10 मिनट की साधना करते ही वो थक जाते हैं। बैठ तो जाते हैं ध्यान लगाने, लेकिन उनकी अंतरात्मा कहीं और ही विचरण कर रही होती है। अभी काफ़ी समय लगेगा इनको सिखाने में। और कई बार ज़िंदगी में वो दो राहें आ जाते हैं जहाँ पर कि हम ये तय नहीं कर पाते कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही हुआ मेरे साधकों के साथ भी। जब मैंने उनसे कहा कि शून्य हो जाओ, सब कुछ छोड़ दो, बस साधना में ध्यान लगाओ, तो वो ये तय ही नहीं कर पाए कि उन्हें जाना किस तरफ है। एक तरफ कुछ भी नहीं है, सारा कुछ शून्य हो चुका है और दूसरी तरफ ये संसार है। बिल्कुल इस दोहे की तरह, रहीमन मुश्किल आ पड़ी, टेढ़े दो हो काम, सीधे से जग ना मिले, उल्टे मिले न राम। तो जो साधना है वो तलवार की धार पर चलने के बराबर है। जिसको भी सीखना हो वो दृढ़ निश्चय करके आए कि बस यही मुझे करना है और ज़िंदगी में और कुछ भी नहीं है, वो इस राह में सफल हो सकते हैं। दूसरा ये कि काफ़ी सारी दिक्कतें आएंगी इसमें, काफ़ी कुछ आपको देखने को मिलेगा जो कि आपने इससे पहले कभी महसूस नहीं किया होगा। इससे पहले आपने जैसा भी जीवन जिया हो, इसके बाद का जो भी आपका जीवन होगा वो इससे बिल्कुल उलट होगा। तो ये जो साधना है ये किसी जंग से कम नहीं है। इस साधना में आपको अपने आप से लड़ाई करनी है। ज़िंदगी में आप कोई भी काम करें वो सहज ही हो सकता है, लेकिन अपने आप से लड़ना, अपने आप को बदलना, इसे कहते हैं असली जंग। किसी से मारकूट करके किसी को मारना या फिर कुछ भी ऐसा करना, ये सब तो मिथ्या है सारा कुछ, ये तो कोई भी कर सकता है। लेकिन अपने आप के जीवन में एक छोटा सा परिवर्तन लाना, वो ही सबसे बड़ा जो है मैं कहूँगा कि काम होता है। आप चाहे कुछ भी कीजिए, लेकिन अपनी दिनचर्या में से एक छोटा सा अंश निकाल कर देखिए, मिसाल के तौर पर हम ले लेते हैं कि आप सुबह दस बजे उठते हैं। अब आप प्रयत्न कीजिए कि आप दस की जगह पाँच बजे उठना शुरू करें। एक महीने तक तो आप समझ ही नहीं पाओगे कि करना कैसे है। तो ऐसे कुछ परिवर्तन लेकर आइए अपने जीवन में जो कि आपको उन्नति की ओर लेकर जाएं, ना कि दुर्गति की ओर। जैसे कि मैंने देखा है कि जितने मेरे साधक हैं उनमें से कुछ कुछ एक को लत थी कि सिगरेट पीना, शराब पीना, इन सब बुरी आदतों में वो फंसे हुए हैं। देखिए, शराब पीना बुरी बात है या नहीं, ये आप एक शराबी को नहीं बता सकते, क्योंकि आप कुछ भी कहिए उसे शराब पीनी ही है और इसके हानिकारक प्रभाव इतने होते हैं कि मैं क्या बताऊं। तो जितना जल्दी हो सके इन बुरी आदतों को छोड़िए और साधना में ध्यान लगाएं। इस पर मैं अगला वीडियो बनाऊंगा कि इसको कैसे छोड़ते हैं और मतलब क्या-क्या इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं सिगरेट स्मोकिंग के और ये शराब पीने के। इनको जितना जल्दी छोड़ दो उतना ही अच्छा है। अभी मैं था साधना के बारे में बता रहा था मैं आपको कि साधना कैसे करनी है। तो साधक के जीवन में जो पहला चरण है वो है अपने आप को बदलना, इस संसार से दूर हो जाना, शून्य होकर साधना करना। किसी मोह, किसी लालच, किसी दिव्य शक्ति की प्राप्ति के लिए ये साधनाएं ना कीजिए, बस उस परमेश्वर की एक झलक के लिए ये साधनाएं कीजिए। अभी कल ही मुझे एक फ़ोन आया, मेरा एक जो साधक है वो दिल्ली से प्रैक्टिस कर रहा है इसको। तो वो कहता है गुरुजी मैं तो दस मिनट भी ध्यान में नहीं बैठ पाता, मैं क्या करूं? तो मैं आपको बताऊं कि आपको दो महीने, तीन महीने, चार महीने भरसक प्रयास करना है, आपको बस बैठना है, ध्यान लगाइए अपनी सांसों पर। जब आप श्वास बाहर छोड़ें तो राम बोलिए, जब श्वास अंदर जाए तो राम बोलिए। आपको पहले चरण में सिर्फ ध्यान लगाना है, सीखना है कि अपने विचारों को काबू कैसे करें। आपके मस्तिष्क में सिर्फ एक ही नाद गूंज रहा हो, राम राम, बस। जब ये नाम आपके शरीर में गुम्फन होगा तो जितने भी आपके विकार हैं, जितनी भी त्रुटियां हैं, जितना कुछ भी आपने गंद अपने अंदर भर रखा है पूरी ज़िंदगी का, उसका शुद्धिकरण हो जाएगा। और धीरे धीरे करके जितने विचार हैं आपके अंदर, जितना कुछ भी है, वो शून्य होना शुरू हो जाएगा।
और जब आप उस स्थिति में पहुंचोगे, उसके बाद मेरी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, अपने आप द्वार खुलते जाएंगे। बस आपको शुरुआती चरण में ये ध्यान रखना है कि आपका ध्यान कहीं ना भटके। इसके लिए आप ओम मंत्र का भी उच्चारण कर सकते हो, अपनी श्वास पर भी जो है अपना ध्यान केंद्रित कर सकते हो और धीरे धीरे करके एक एक सीढ़ी चढ़िए। ये नहीं है कि पहले दिन में आप एक एक दिन का जो है साधना करने लग गए, नहीं, इतना नहीं। पहले दिन में आप शुरू कीजिए। अगर आप आज से शुरू कर रहे हैं तो 10 मिनट, 20 मिनट, ऐसे ऐसे करके बस आंख बंद कीजिए, राम का ध्यान कीजिए, ओम का उच्चारण कीजिए, ऐसे करके आप धीरे धीरे आगे बढ़िए और अपना ध्यान एक जगह पर केंद्रित रखें। या तो अपने सामने कोई मूर्ति रखें या कोई तस्वीर लगाएं जिस पे कि आपका ध्यान कहीं भटके नहीं, बस उसी पे लगा रहे। और ऐसे ऐसे करके धीरे धीरे आप उन सीढ़ियों को चढ़िए। अगर आप ऐसा करके अपनी साधना शुरू करते हो तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। और इसके बाद जब आप एकदम पूर्ण रूप से साधना में अपना ध्यान लगा सकें, उसके बाद मुझे कॉल कीजिएगा, फिर मैं आपको आगे के स्टेप्स बताऊंगा कि अब जो है आपको अगले लेवल पे क्या करना है। किसी भी तरह की परेशानी, दिक्कत आए meditation में तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस। धन्यवाद।